और पहलवानों के सियासी दंगल पर सियासी दंगल छिड़ चुका है कॉंग्रेस के पहलवान क्या आंदोलन होगा बदना बात करेंगे विनिश फोगाट और बजरंग पुनिया के सियासी डेप्यू की तो प्लेटिक से अमने खेल किया है और दिल से हम ये काम करेंगे जीजान से मैनस करेंगे डोन प्लेटिक सोन अल डिस इस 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 तो अज़र जो जो सारा विशेत था वो राज़ची से ओत्रोथ था कि अरियाना युगाओं का परदेश रहा है थिलाडियों का परदेश रहा है थिलाडियों को आगे लाना चाहिए किस रूप में आगे बढ़ेंगे वो समय बढ़ें यह तो उनका परसनल फैसला है, उनों को इच्छा होई मन में उन्होंने पार्टी ज्वाइन करने की सोची, तो वो उनकी चोईस है, उनको लगा कि उनको वहां बहतर दिखाई दे रहा है, तो उन्होंने वो चीज फैसला लिया है। रखता है बीजेपी तब भी उस बेटी के खलाब थी, अब भी खला दे, आओ, अर्याना की जन्ता इंतजार कर रही तो राहूल गांदी जी इसलिए तुछी पार्टियों से फील कर रहे हैं, कि भी हमें खुछ बंदें दे दो, ताकि हमारे नब्बे पूरे होने हैं। आप जानते हैं, आँसे पांस दिन पहले विनेश फोगाट शंबू बॉर्डर पर किसानों से मिलने गई थी, उन्होंने का था कि वो एक खिलाडी है, भारते नागरिक है, उनके लिए चुनाव भाई नहीं रखता, जब विनेश फोगाट से पूछा गया था कि अगर कॉं लगें, छे दिन, छे दिन बाद, ये अचा गुत तस्फीर है, चार तरीक थी, तब छे दिन बाद विनेश फोगाट कॉंग्रेस में शामिल हो गई है, यानि कि देश की बेटी कही जाने वाली, विनेश फोगाट अब कॉंग्रेस के लिए वोट मांगेंगी, विनेश के सा मलिकार जुन खडगे ने कहा कि कॉंग्रेस को इन दोनों पर गर्व है मलिकार जुन खडगे ने सोशल मीडिया पर दोनों के लिए चक दे इंडिया चक दे हरे आना भी लिखा ये वो तस्वीरें थी विनेश फोगाट और बरजंग पुनिया की कॉंग्रेस में इन फ्री तभी सित्य मानी जारी थी साथ जब दो दिन पहले दोनों के लड़ी राहूल गांधी से में लखे और उनके साथ फोटो किछवाई थी इसके बाद सही कहा जा रहा था कि ये वो तस्वीर भी आपकी स्क्रीन पर विनेश फोगाट और बरजंग पुनिया हर्याणा विदानसभा चुनाब लणने के लिए कॉंग्रेस में शामिल होने जा रहे हैं राहूल गांधी से मुलाखात के बाद दोनों की सीठे भी तै हो गई थी अब बताय जा रहा है कि चुनाब विनेश फोगाट जो है वो लड़ सकती है अला कि सीठ को लेकर असमन्यस अभी भी बना हुआ है मतलब ये का जा रहे है कि पहले सित्त है था उनका कॉंग्रेस में आना फिर भी विनेश कहा रही थी कि वही वो राजनीती की बात नहीं जानती उनके लिए चुनाब मैंने नहीं रिखता लेकिन आज कॉंग्रेस का हाथ पकड़ने के बाद विनेश फोगाट ने क्या का कि कॉंग्रेस उनके साथ बुरे वक्त में खड़ी रही और उनके आसू को समझा सुनाते आपको कॉंग्रेस पार्टी का मैं बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ क्योंकि जब बुरे टाइम में पता लगता है कि अपना कौन है जब हम रोड पे गसीटे जा रहे थे तो छोड के बीजेपी को देश में जितनी भी पार्टिया है वो हमारे साथ में थी हमारे दर्द को समझ पा रही थी हमारे आसूओं को समझ पा रही थी मैं बहुत प्राउड फिल कर रहे हूँ कि मैं एक ऐसी पार्टी में एक ऐसी विचार धारा में हूँ जो मैलाओं के साथ हो रहा अन्याए और उनके साथ बुरे बरताओं के खिलाफ खड़ी है अब तक कुष्टी के मैट पर देश का मान सम्मान बढ़ाया कोई डाउट नी है लेकिन आथ से कहा है दोनों राजनीती के खाड़े में उतर चुकी है उतर चुके है इसलिए शायद आब राजनीती के खाड़े में उन्हें वो साहनुबूती शायद अब समभ़ता ना मिले जो कुष्टी के मैट पर देश के लिए खेलते हुए उन्हों मिला करती थी राजनीती माने के बाद उन्हें साब देश की बेटी से पहले कॉंग्रेस का नेता कहा जाएगा कहा जाने लगा नेलविज ने कह दिया है कि वो देश की बेटी नहीं कॉंग्रेस की बेटी है को साक्षी मलिक मेरे पास भी ओफर आए बड़े लेकिन मुझे यू था कि मैं जिस चीज से जुड़ी हूं जो मैंने एक अच्छी शुरुआत की है मैं उसको पूरा लास्ट तक लेकर जाऊं और जब तक जो है फेडरेशन हमारी क्लीम नियों जाती बैंड बेटियों का आज रिजाइन दे दिया हो पार्टी में जाने के लिए लेकिन आंदोलन जो मेरी तरफ से है वो जो मेरी लड़ाई है वो जारी है और मैं सदाइस्ती इसके लिए काम करते रहूं करते रहूं